नमस्कार, Oneindia में आपका स्वागत है। मेरा नाम अविनाश है। अश्विन के कहर से ऑस्ट्रेलियाई टीम इस समय सकते में है। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा है कि आखिर करना क्या है, कैसे आर अश्विन की गेंदबाजी का काट निकाला जाए, क्योंकि वो किसी भी ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों को क्रीज पर वक्त बिताने का मौका ही नहीं दे रहे हैं, जिसकी वजह से कंगारू टीम पर लगातार दबाव बढ़ता जा रहा है। साथ ही मेलबर्न टेस्ट मैच में मिली हार ने परेशानियां बढ़ा दी है। उधर जसप्रीत बुमराह लगातार छोटी गेंदें डालकर स्टीवन स्मिथ को बैकफुट पर धकेल देते हैं और फिर लेग स्टंप पर गेंदें डालकर आउट कर देते हैं। स्टीवन स्मिथ को रोकने में अब तक भारतीय टीम कामयाब हुई है। इसी वजह से भारत का पलड़ा ऑस्ट्रेलियाई टीम पर काफी भारी रहा है। अश्विन ने अभी तक दो टेस्ट मैचों में दस विकेट हासिल किए हैं, जिसमें स्टीवन स्मिथ को दो बार और Marnus Labuschagne को एक बार आउट किया, जबकि ऑस्ट्रेलियाई टीम चार में से तीन पारियों में एक सौ इक्यानवे, एक सौ पंचानवे और दो सौ रनों पर ऑल आउट हो गई। Marnus Labuschagne ने एक वर्चुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, मैंने इससे पहले कभी भी आर अश्विन का सामना नहीं किया, इससे कोई आंकड़े नहीं मिल सकते कि महान गेंदबाज होने के अलावा वो कितने चतुर गेंदबाज हैं। उन्होंने कहा कि वो वाकई तैयारी के साथ आया है, हम अश्विन के जाल में फंस गए हैं। भारतीय गेंदबाजों ने शानदार गेंदबाजी की है, चाहे स्पिन हो या फिर तेज गेंदबाजी। Marnus Labuschagne ने Steve Smith का बचाव करते हुए कहा, आप चाहे कुछ भी कह लो, लेकिन कुछ समय से पहले ही उन्होंने वनडे क्रिकेट में दो लगातार शतक लगाया था, वो भी भारत के खिलाफ ही सिडनी ग्राउंड में। Steve Smith के खराब फॉर्म के बारे में पूछे जाने पर Marnus Labuschagne ने कहा कि Steve Smith ने सीमित ओवरों से इधर ज्यादा क्रिकेट खेली है और लाल गेंद से ज्यादा खेलने का मौका नहीं मिला। ये क्रिकेट और कोरोना काल की सच्चाई है। Labuschagne ने कहा कि Steve Smith का टेस्ट क्रिकेट में साठ से अधिक का औसत है। वो अपने करियर की शुरुआत से लेकर अभी तक लगातार अच्छा खेलते आए हैं। उसे तेजी से रन बनाना पसंद है और उम्मीद है कि तीसरे टेस्ट मैच में Steve Smith के बल्ले से रन निकलेंगे। इस खबर में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए Oneindia के साथ।